नमस्कार, मैं प्रियंका, आप देख रहे हैं online news india. मदरसों में नहीं होगी मौलवी, आलिम और मुंशी की शिक्षा, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में पढ़ी जाएगी हनुमान चालीसा। ये दोनों खबरें एक ही दिन की हैं, बीजेपी सरकार की है, एक खबर उत्तर प्रदेश की है, एक खबर मध्य प्रदेश की है। हम आपको बताएँगे इन दोनों खबरों में कितना जमीन आसमान का अंतर है, कैसे हिंदू मुस्लिम के नाम पर खेल किया जा रहा है। पूरा प्रोपेगेंडा खोलेंगे, पूरी पोल खोलेंगे कि कैसे सबका साथ सबका विकास के नाम पर सबका विश्वास तोड़ा जा रहा है। पहले बात योगी सरकार की करते हैं, जहाँ मदरसों को लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक ऐसा फैसला सुनाया कि योगी सरकार के सारे फरमानों पर पानी फिर गया है। दैनिक भास्कर की खबर है कि यूपी के मदरसों से जुड़ी बड़ी खबर, मुस्लिमों को उर्दू अरबी शिक्षा की जगह तकनीकी शिक्षा देने की मांग हाईकोर्ट में खारिज कर दी गई है। तो योगी सरकार तैयारी कर रही थी कि जो अरबी की शिक्षा दी जाती है, उर्दू पढ़ाई जाती है, जो वहाँ पर मुंशी मौलवी की शिक्षा दी जाती है, उसमें बदलाव करके साइंस और तकनीक पढ़ाई जाए, जो परंपरागत तौर पर मदरसों में शिक्षा व्यवस्था है उसमें बदलाव किया जाए। लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने फैसला सुनाते हुए उस याचिका को ही खारिज कर दिया है। क्या कहा है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, हम आपको बताते हैं। खबर में अंदर लिखा हुआ है कि यूपी के मदरसों से जुड़ी बड़ी खबर है कि मदरसों में मुंशी मौलवी आलिम की पढ़ाई की जगह प्रदेश के अन्य कॉलेजों में तकनीकी और विज्ञान की दी जा रही शिक्षा मदरसों में भी दिए जाने की मांग को लेकर दाखिल याचिका इलाहाबाद हाईकोर्ट ने खारिज कर दी है। कोर्ट ने ये याचिका को गैर पोषणीय बताते हुए खारिज कर दिया है। तो उत्तर प्रदेश में जब से जब से योगी सरकार सत्ता पर काबिज हुई है, तब से मदरसे पॉलिटिक्स का एक बड़ा हिस्सा बने हुए हैं। पॉलिटिक्स में मदरसे केंद्र में बने हुए हैं। लगातार कभी बुलडोजर चलाने की मांग होती है, कभी सामने बात आती है कि जो अनुदान राशि है उसको खत्म कर दिया गया है, कभी बात आती है जांच की तो कभी मौलवियों के पद समाप्त किए कर दिए जाते हैं। और अब योगी सरकार ने फरमान सुनाया था कि जो शिक्षा व्यवस्था है उसमें बदलाव किया जाएगा। जो मौलवी बनाते हैं, जो मुंशी है और जो मदरसों में आल, आलिम बनाने की जो शिक्षा दी जा रही है उसमें बदलाव किया जाएगा और यहाँ पर साइंस और तकनीक की बात की जाएगी। तो इसको लेकर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कह दिया कि इसकी कोई ज़रूरत नहीं है और इस याचिका को नॉन मेंटेनेबल बताते हुए खारिज कर दिया गया है। बता दें कि मदरसों में हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के बराबर तक की शिक्षा दी जाती है। यहाँ पर जो लोग पढ़ते हैं वो हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के बराबर की शिक्षा के को प्राप्त कर लेते हैं। अभी खबर सामने आई थी, नवभारत टाइम्स की खबर है, महाराष्ट्र से खबर सामने आई थी, इसमें लिखा है कि महाराष्ट्र एसएससी रिजल्ट 2022, मुंबई के मदरसा में पढ़ने वाले 22 हाफिजों ने पास की दसवीं की परीक्षा, दसवीं की परीक्षा पास की, उसके साथ ही इसमें से जो 14 थे उनको डिस्टिंक्शन भी मिला।
तो आप समझ सकते हैं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मदरसों में जो शिक्षा दी जाती है वो कहीं से भी बच्चों को पीछा करती है या फिर बच्चे जो मुख्य धारा है उससे टूट रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो मदरसों में शिक्षा प्राप्त करते हैं, उसके बाद जो चाहे इंजीनियर एंड डॉक्टर जो भी चाहे वो बन सकते हैं। हमेशा से ऐसा ही चलता आ रहा है। लेकिन जब से उत्तर प्रदेश में मदरसे, जब से उत्तर प्रदेश में मदरसे पॉलिटिक्स में आए हैं, तब से लगातार इस तरह की खबरें सामने आ रही हैं, जिसमें किसी ना किसी तरह से मदरसों को टारगेट किया जाता है, मदरसों को लेकर खबरें सामने आती रहती हैं। इसी इसी तर्ज पर जब योगी सरकार ने फरमान सुनाया कि जो परंपरागत शिक्षा व्यवस्था है उसको बदलेंगे, उसको इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अब खारिज कर दिया है और मदरसों को बड़ी जीत मिली है। बड़ी जीत मिली है इलाहाबाद हाईकोर्ट में। आप इस फैसले से अंदाजा लगा सकते हैं कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा है इस याचिका की कोई जरूरत नहीं है, नॉन मेंटेनेबल है। अब बात करते हैं, ये तो उत्तर प्रदेश की खबर हो गई, अब आपको मध्य प्रदेश की भी खबर सुनाते हैं। मध्य प्रदेश में कैसे बीजेपी सरकार की पोल खुलती है आप देखिएगा। एक तरफ तो उत्तर प्रदेश में बात की जाती है कि मदरसों में साइंस और टेक्नोलॉजी की बात की जाती है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ मध्य प्रदेश के बीटेक कॉलेज में हनुमान चालीसा को पढ़ने का समर्थन किया जाता है। आपको मध्य प्रदेश की खबर भी बताते हैं। मध्य प्रदेश की खबर भी दैनिक भास्कर ने ही छापी है, आपको दिखाती हूँ। उसमें लिखा है, भास्कर की खबर है कि यूनिवर्सिटी में सामूहिक पाठ पर स्टूडेंट को नोटिस, एमपी के गृह मंत्री बोले छात्रों पर जुर्माना नहीं लगेगा, हिंदुस्तान में नहीं तो कहाँ पढ़ेंगे हनुमान चालीसा। तो गृह मंत्री ने कह दिया है कि हनुमान चालीसा हिंदुस्तान में नहीं पढ़ी जाएगी तो कहाँ पढ़ी जाएगी। ये वही लोग हैं जब आरोप लगाते हैं कि नमाज नहीं पढ़ी जाएगी, हिजाब नहीं पहना जाएगा, कॉलेज में एक रूल चलता है, शिक्षा शैक्षणिक संस्थान जहाँ पर होते हैं वहाँ पर एक रूल काम करता है, हर को हर किसी को प्रोटोकॉल के तहत चलना होगा। अब हनुमान चालीसा को पढ़ने का समर्थन किया जा रहा है। एक तरफ तो आप साइंस और टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, दूसरी तरफ हनुमान चालीसा पढ़ने का समर्थन करते हैं। आपको बता दें कि इंजीनियरिंग कॉलेज में हनुमान चालीसा पढ़ने पर जब जुर्माना लगाया गया तब गृह मंत्री ने कहा कि ऐसा कोई जुर्माना उन पर नहीं लगेगा। खबर में अंदर लिखा है कि भोपाल के करीब स्थित Vellore institute of technology university ने हॉस्टल में सामूहिक रूप से हनुमान चालीसा पढ़ने पर सात छात्रों पर जुर्माना लगा दिया गया। यूनिवर्सिटी मैनेजमेंट ने इन छात्रों को नोटिस देकर पाँच पाँच हजार रुपए का फाइन भरने को कहा। इसकी शिकायत मिलने पर मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि छात्रों पर कोई जुर्माना नहीं लगेगा, हनुमान चालीसा का पाठ हिंदुस्तान में नहीं होगा तो कहाँ होगा। तो एक तरफ दावा करते हैं कि शैक्षणिक जगहों पर कोई धर्म की शिक्षा नहीं होनी चाहिए, साइंस और टेक्नोलॉजी की बात होती है, तो वहीं दूसरी तरफ कैसे खेल हो रहा है आप देख सकते हैं।
हनुमान चालीसा, सामूहिक रूप से हनुमान चालीसा पढ़ी गई थी यूनिवर्सिटी में और जब जुर्माना लगाया गया तो गृह मंत्री का कहना है कि पढ़ने दो, ये तो हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान में नहीं पढ़ी जाएगी तो कहाँ पढ़ी जाएगी। जब हिजाब और नमाज पर बैन लगाया जाता है, कहा जाता है कि शैक्षणिक संस्थानों में एक प्रोटोकॉल चलेगा, एक नियम चलता है, तो वहीं दूसरी तरफ जब हनुमान चालीसा पढ़ते हैं और जुर्माना लगता है तो गृह मंत्री सामने आकर कहते हैं कि कोई बात नहीं, कोई जुर्माना नहीं लगेगा। और इसके लिए एक जांच भी की जाती है, जांच कमेटी भी बैठाई जाती है कि किसी तरह का कोई जुर्माना कहीं किसी पर लगा ना दिया जाए। तो वह आप देख सकते हैं ये दोनों खबरें कितनी ज़्यादा ज़मीन आसमान का अंतर है, लेकिन कैसे खेल किया जा रहा है। एक तरफ तो आप जहां पर परंपरागत शिक्षा व्यवस्था है वहां पर बदलाव की बात करते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इंजीनियरिंग कॉलेज में हनुमान चालीसा के पढ़ने का समर्थन करते हैं। दोनों जगह बीजेपी की सरकार है। आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा अंतर है। आपको ये भी बता देती हूँ कि ये वही इंजीनियरिंग कॉलेज है जहां पर हनुमान चालीसा पाठ करने की जो ये बात सामने आई है, वहीं वी, उसी वीआईटी कॉलेज से नीरज बिश्नोई नाम के लड़के को छः महीने पहले इसलिए गिरफ्तार किया गया था, इस आरोप में गिरफ्तार किया गया था कि उसने बुल्ली ऐप पर मुस्लिम महिलाओं की तस्वीरें लगाकर उन्हें नीलाम किया था। तो आप देख सकते हैं कि वीआईटी कॉलेज कैसे विवादों के घेरे में लग रहा है और अब यहाँ पर हनुमान चालीसा के पढ़ने का समर्थन कर रहे हैं। कौन कर रहे हैं? गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा कर रहे हैं। तो ये दो खबरें हैं, एक मध्य प्रदेश की है, एक उत्तर प्रदेश की है। दोनों खबरें बीजेपी की सरकार की है, लेकिन कितना बड़ा अंतर है, कैसे धर्म के नाम पर कितना बड़ा अंतर है आप देख सकते हैं। जहां पर एक तरफ उत्तर प्रदेश में मदरसों की जीत हुई है, तो वहीं दूसरी तरफ इंजीनियरिंग कॉलेज में हनुमान चालीसा पढ़ने का समर्थन कर रहे हैं गृह मंत्री। एक तरफ मामा बुलडोजर की सरकार है, एक तरफ दूसरी तरफ बाबा बुलडोजर की सरकार है। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि बीजेपी सरकार में क्या कुछ हो रहा है। अब इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, बेल आइकन दबाएं ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।